हेलो फ्रेंट्स मैं शिखा आप सभी का अपने यूट्यूब चनल पर स्वावत करती हूं आज हम चली ब्रेट बनाएंगे चली ब्रेट बनाने के लिए सबसे पहले हम कुछ ब्रेट लेंगे और उसे दौनों तरफ से अच्छे से लाल सेख लेंगे इसके लिए तवे पर थोड़ा सा मख़र डालेंगे कि यहां रहें मक्कन थोड़ा ही लेंगे ज्यादा मक्कन नहीं डानेंगे परना सारी ब्रेट सॉफ्ट सेखेंगी और हमें ब्रेट को थोड़ा टाइटी सेखना है अब इसे निकाल लेंगे इसी तरीकी से पाकी ब्रेट पीशेख लेंगे सारी ब्रेट सिक चुकी है अब इसे थोड़ी देर ऐसे ठंडा होने के लिए रख देंगे अब चिली ब्रेट बनाएंगे स्केलिक पैन गरम गरेंगे और इसमें दो बड़े चमबस तेल डालेंगे तेल करम हो गया है अब इसमें दो कटी हुए प्यास जाल कर थोड़ा चला लेंगे अब इसमें दो कटी हुए हरी मिर्च और एक चमच किसा हुआ अध्रक डालेंगे और सभी को मिला लेंगे और सभी को मिला लेंगे यह हलका फ्राय हो गया है अब इसमें आदा कप कटी हुए पत्ता गोबी आदा कप कटी हुए शिब्ला मिर्च और आदा कप कटी हुए गाजर डालेंगे और सभी को मिला लेंगे अब इसे ढग देंगे और दो मिनट के लिए सारी सद्जियों को पकने देंगे दो मिनट हो गई है और सब्जियां में पक गई है अब इसमें दो कटी हुए टमाटर डालेंगे और मिला लेंगे अब इसमें दो बड़े चमच टेमेटो सॉस दो बड़े चमच रेट चिली सॉस एक चमच सॉया सॉस और एक चमच विनेगर डालेंगे और सबी को अच्छे से मिला लेंगे अब हम ब्रेड लेंगे देखिए काफे टाइट सकी हुई है अब इन्हें क्यूब्स में काट लेंगे एक साइट से तीन पार्ट में कट गया है अब दूसरी साइट से भी तीन पार्ट में काट लेंगे देखिए क्यूब्स में कट गए है इसी तरीकी से बागी प्रेड को भी क्यूब्स में काट लेंगे सारी ब्रेड क्यूब्स में कट गई है अब हम कड़ाई में एक चमस लान्विश पाउडर डालेंगे अब इसमें नमक डालेंगे हम इसमें अल्रेटी सॉसेज डाल चुके है इसलिए हम उसके अकॉर्डिंग ही नमक डालेंगे अब सारे ब्रेड क्यूब्स को कड़ाई में डाल देंगे और अच्छे से सभी को मिला लेंगे दो चमचे से अच्छे से मिलाएंगे इसे हम कम से कम दो मिन्ट के लिए मिलाते रहेंगे चिली प्रेड बन गई है अब गैस पन करतेंगे और सर्विंग प्रेड पर निकाल लेंगे अब इसे थोड़े से तिल से गारिश करेंगे चिली प्रेड बनकर तयार है यह बहुत ही टेस्टी होते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चनल को सब्स्क्राइब करना ना पूले बिल्दे है नेक्स वीडियो में